हेलो अर्वबन वेल्कॉम टू बिग्जन इस्टूट आज हम डिसकस करेंगे इंट्रिकेशन के बारे में और यह आपका इंट्रिकेशन जो टॉपिक है बहुत ही वाइड है बहुत ही इंपोर्टेंट है यह आपका चैप्टर सेबन एट और नाइन तीन रॉल पले करेगा त आपने एह चीफ्टर सेद्री पढ़ लज्या जम्हान ho ऑफिक चैप्टर 7 येट 9 तीन आपको बहुत ही हैल्प मिलेगे इससे और चैप्टर सैबस्फंद हम एपके इंट्रियेशन ही करना है, ना यह में भी आपको इंट्रियेशन करना है, इंट्रियेशन होता क्या है, आपको एक function गिवन है, और उस function का क्या करते हैं, डेरिविटिव करते हैं, और डेरिविटिव से अगर हम दबारा क्या find करें, same function find करें, तो क्या होता है, इंट्रियेशन ह होता है क्या नह question क्या रहा है डिएरिवेटिव गिबन होगा और डिएरिवेटिव से रिबर्स करना आपको से गिवन करेंगे इंटेवारे सब्सक्राइब ना चीए तो यह क्या होता है अब यहां पर यह गिबन देखिए fx plus c एक function के बने अगर मैं इस function करता हूं differentiation करता हूं तो आपको पढ़ाओगा अपने chapter 5 में क्या पढ़ाता हूं कि अगर आपको फंक्सन के बनें अगर मैं इसका डया है तो constant क्या होईता है? खतम हो जाता है remove हो जाता हूँ से 0 हो जाता है आपको तहीं होगा तो मैंने ढ़ी देखा कि आपको की बने fx प्लस c अगर मैं इस function का क्या करता हूँ में इस derivative function का दोवारा सगरा में इंट्रियोसन करता हूं तो same function क्या हो जागा रेटेन हो जागा बापस हो जाएगा तो आपने क्यार देखा कि आपके function के बनता, आपने इसका derivative किया, derivative करने। क्या हम किया और अगया, F .X при X . वापस हो जाएका आपका लौट के वही आ आजाएक है आपने यह फंक्षन था यह प्रोसेश चलता रहता अगर इंट्रिएशन करेंगे तो इससे बोलते हैं इंट्रिएशन तो यहां पर मैं एक example लेट किया है y equal to x square plus 5x plus 6 अब देखे मैं पहले क्या करूँआ इस function करूँआ derivative अब derivative करने के बार मैं check करूँआ क्या ये function द्वार return हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो यहाँ पर मैंने क्या देखा y equal to x square plus 5x plus 6 एक function के बने अगर मैं इसका derivative करता हूँ क्यों कि function देखे किसमे y में और variable क्या आपका x तो it means आपको y function का x के respect में derivative करना आपको पढ़ाय गया chapter 5 में तो यहां से आपका आएगा dy upon dx equal to यह हो जागा f dash x f dash x का meaning है इस function का आपने derivative कर लिया है equal to क्या आएगा इसका हो आपका 2x plus 5 आपका हो जाएगा तो यहां से क्या आगया आपका dy upon dx आगया अगर मैं दोवारा से में इसका integration करता हूँ तो क्याएगा देखिए dy upon dx equal to आपका क्या बने 2x plus 5 तो यहां से क्याएगा देखिए ट्राम से करते है y equal to इसका हो जाएगा 2x square upon 2 plus 5x plus c आपने क्या चेक किया फंक्सन क्या था आपका x square तो x square मैच कर रहा है 5x तो 5x मैच कर रहा है constant क्या था 6 तो यहां से क्या आपका arbitrary constant हो इस 6 यहां सो कर रहा है तो आपने देखा कि आपको एक function के बन था आपने इसका derivative किया derivative करने का दोबारा उसके क्या कर दिया आपने integration कर दिया तो integration करने क्या आपको दोबारा वोई same function आपका return कर गया तो आपने देखा कि integration क्या होता है integration जो होता है derivative का reverse process होता है तो आपको यह क्या बताया है आपको बताया गया कि आपको एक function की बन था आपने इसका derivative किया derivative जो derivative निकला है उस derivative का दोबारा से गए integration कर दें तो आपको यहाँगा same जो function था वो function दोबार retain हो जाएगा तो आपको यह आपने सीख लिया हुआ integration है क्या यह आपने देख लिया होगा और आपने देखा कि y equal to क्या आगया आपका दुबारत है x square plus 5x plus c आगया c यहां पर क्या arbitrary constant यहां 6 हो कर रहा है आपर तो it means यह क्या हो गया आपका integration हो गया तो आप में लिख दिया आपर integration is the reverse process of derivative तो integration क्या होता है डेरिबेटिब का reverse process होता है आपने देख लिया हुआ अच्छे से अब यहां पर यह देखिए integration को टू पार्स में ब्रेक किया गया पर indefinite और definite देख लेते हैं क्या होता है देखिए integration को यहां पर मैंने two parts में ब्रेक कर लिया है फरस्ट आप काता है indefinite integral नेक्स्ट आप काता है definite integral लेकिन नाम से पतल लगा रहा definite indefinite अब यहां पर यहां पर यहां पर लिखते है यहां पर आपको होता है limit a to b f x और d x तो आपने देखा कि यहां पर क्या है कि limit के बीच में आपको क्या करना है यह आपको limit नहीं पता है तो यह अपको क्या होता है आपका integration sign होता है यह होता है integration sign और यह क्या होता है आपको एक करता हूं आपको यह पर 가까 Effective S क्या हो जाएगा व्हेका यह को दो करना पढ़ेगा आपको तो यह आपने देखा एंटीकसितिय को होते हैं फिर्स्ट आपको हो गए इंडेफिनिट सेकंड आपको definite अब बात करते हैं इसके बारे में देखिए इंडेफिनेड के बात गठी देखिए ही को सकते साथे अब सब्सक्राइब करता है सब्सक्राइब यहां पर इंडेफिनिट इंट्रीकल अब सब्सक्राइब यहां पर एक क्या के बने वाई एक्वल्ट के बना आपको सब्सक्राइब यहां पर इंडेफिनिट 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 equal to x और dx तो यहां से कर integration सान लगाते हैं क्या है क्या है क्या है क्या होगा y equal to x condition होगा x square upon 2 plus c क्योंकि indefinite integral है plus c रहाएंगे अब मैंने क्या होता है क्या सो करता है family of cards हो कर रहा है आपको पता है क्या है single x पावर क्या है double क्या सो करेगा पैरवला सो करेगा अब पैरवला कहां से pass होगा depend करेगा c पर c अगर देखे it may be c constant आपका 0 भी हो सकता है अब यहां पर देख लेते हैं क्या क्या कर बनेगा देखे इसका यह भी हो सकता है यह भी हो सकता है यह भी हो सकता है ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है अब depend करता है कि इसकी बात करें तो इसकी equation क्या होनेगी y equal to x square upon 2 इसकी equation बन जाएगी अगर हम इसकी बात करें तो इसकी क्या हैगी y equal to x square upon 2 plus 1 इसकी हो जाएगी y equal to x square upon 2 plus 2 हो जाएगी इसकी बात करें y equal to x square upon 2 minus 1 यह आपको जागा y equal to x square upon 2 minus 2 तो कहने का sense है indefinite जो integral होता क्या करता है family of curve so करता है तो यहाँ पर एक constant जो c होगा constant c आपका 0 भी हो सकता है क्योंकि arbitrary constant कुछ यह value कुछ भी so कर सकता है यह depend करता है आपका function क्या आता अब लेकिन कहीं कहीं ऐसा होगा आपको सिधर derivative given होगा derivatives का आप find करेंगे integration के थुरू function find करेंगे अब लेकिन आपको सिर्फ direct क्या given है derivative given है function का अब function क्या था यह आपको नहीं पता है तो महाँ पर लगाते है arbitrary constant अब arbitrary constant कौन decide करेगा function फंक्सन क्या था यह आपको पता नहीं है तो इसलिए क्या करता है इंडेफिनेट इंट्री का लोगा क्या करता है यह करता है यह कर्व आपका इस तरह से भी हो सकता है कैसा भी कर सब्सक्राइब यहां पर देखते हैं इंट्रीस आइंट्रीटी लिस्ट और अपसे आइटिटी यहां पर कुछ आईटिटी है इनके बना आप इंट्रीक शौल नहीं कर पाएंगे मैं यापर पहले लिखूँगा डेरिवटीव अधिटिटी द्हें लिखूँगा मैं इंट् constant का derivative क्या होता आपका जीरो लेकिन यहां पर बात करें constant का integration क्या होता है CX क्योंकि C आपको constant है तो बार निकल जाएगा यहां वोचे का 1 condition क्या होता X plus constant लेते हैं C dash या C बन ले सकते हैं D ले सकते हैं कोई constant different क्योंकि दोनों same match ना करें constant का derivative यहां पर क्या होता है constant derivative होता है 0 लेकिन integration क्या होता है CX plus constant होता है इस तरह देखिए अब बात करें लगले identity D over DX X power N इसका derivative क्या होता है N X power N minus 1 आपने क्या देखे डेरिट में क्या देखे पावर आगे आगी एक power कम होगी तो यहां पर इसका पोजिट होता है क्या आएगा X power N और DX इसका हो जाएगा X power N plus 1 upon N plus 1 plus C आप देखिए इसमें power कहा आती है multiply में लेकिन यह पावर क्या आएगी divide में यह पावर क्या होती बन कम है यह पावर क्या होती है बन extra होती है तो आपने देखा कि यहां पर यह पावर उती प्लस बन वहां multiply वाला क्या आता है divide में लेकिन आप देखिए यहां इंटु में था है divide में आएगा next आप कहेगा D over DX sin X का direct होता है cos X तो आप देखिए यहां पर cos X का integration क्या होता है minus sin X plus C next आप देखिए D over DX आप कहा हो जाएगा कहार कह पर cos X का sin X होएगा तो यहां पर क्या है आप्ता D over DX cos X का rất мас Ready sin X तो यहां पर क्या है कहा है sin X का integration क्या होता है minus cos X plus C maker green द्योवर DX 10x का direct हो दा है sec square x इसका हो जाएगा sec square x का क्या होगा 10x plus c next आप कहएगा d over dx आप कहएगा cot x इसका होता minus cosec square x तो यहाँ पर cosec square क्या जाएगा cosec square के इंट्रियसम हो जाएगा minus cot x plus c next आप कहएगा d over dx आप कहएगा sec x sec x कहोता sec x into 10x आपको जीट होता है आपको reverse process है sec x into 10x का क्या होता है integration यह होता sec x plus c तो यहाँ पर यह कुछ बहुत important identity है यह आपको learn करना बहुत ही कम बद सरी है अगर आपने इसकी identity learn नहीं की तो यह शोर है कि आप integration नहीं पढ़ता हैंगे integration solve करने के लिए यह जितनी ही identity आपको पढ़ा जा रही है यह बहुत ही carefully आपको एक एक identity learn करने है उनकी practice करने है then तभी आप यह question solve कर पाएंगे और कैसे apply करते हैं यह learn करने के बाद ही आप apply कर पाएंगे तो देखते हैं आपर बहुत सारी identity remaining अभी और देख लेते हैं यहां से कुछ अब देखते हैं next derivative में क्या आप आप आपने d over dx cosec x का derivative क्या होता है minus cosec x into cortex यह आपको इदेखना इसका क्या हैगा cosec x into cortex dx equal to होता है minus cosec x plus c अब अगला आपका हैगा d over dx e k power x equal to होता है a k power x log a base e अब यहां पर क्या हैगा just day opposit a k power x log a base e dx equal to होता premiere a k power x plus c अगला आपका होता है d over dx e k power x क्यAmathence यहां पर होता रीं क्या आपका e k power x करते होता हैगा e k power x or dx equal to होता e k power x प्लस सी नेक्स्ट अगर देखें D over D aकस log x by देट हुदा डेक्स तो यहां पर क्या है आपका बनल्क प्लस दिय लोग एकस प्लस सी इस तरह दिखांगे भूस सारी डेनटी है जो अब थेक्म होंगी और दीख लेते हैं कुछ अधी मेनिग यह भी d o a d x sin inverse x इसका डिरेट होता 1 upon root 1 minus x square तो यहां से क्या एगा आपका 1 upon root 1 minus x square dx equal to a up जैगा sin inverse x plus c next आपका है d over dx cos inverse x यह पता minus 1 upon root one minus x square ङा वente शो स्कूर्ध को सीयुक्स नेक्स अपका खाएगा मद्रस गया होता है को समेख इनुपर知道 को स्कूरियों सब्सकूर्ध के पर आपको 1 आपको लोर्पन प्लस लिएग। इनुपर स्कारण कुछ identity और remaining है वो और थोड़ा और देख लेते हैं कि बिना identity के आप integration solve नहीं कर पाएंगे next आपका आता है सीधे integration लिखता हूं 10x 10x का integration अब मैं डिरेटिव बात करता हूं कि डिरेटिव क्या होता है 10x का आपने पड़ी लिया है अब मैं डारेक इंट्रिकेशन का फॉल्ली लिखाएता हूं क्योंकि नहीं टाइम वेस्ट होगा कि 10x का integration होता क्या होता है 10x और dx इसका होता लॉग कोस x मोड के अंदर होता है माइनस लगा सकते हैं या पर लोग सेक एक्स प्लस सी तो आप दिखाए या तो आप इसके 10x का integration आजातों आप यह identity लगा सकते हैं तो नवे इक्कोवेलेंस हैं अब देखतें नेक्स का है लिखेए इसमें है कोट एक्स के लिखाए लाए हैं कोट एक्स और dx इसके लगा सकते हैं अप लोग को सानों हो गया 10 हो गया है अगहलों आपक्षा है को से से लेका से कई का होगा से के लोग sa sa š 10-8 आपन देखा देखा से लोग saけ x प्लस 10 Mexico इसको भी क्या मोड के अंदर लिख लें इसको भी कि नेस्ट आप आएगा सिए इस इसका अड़ाएगा लॉग श्या बोलाओ कि नौट के अंदर लेए को साइक से मिनस कॉट X plus C तो यह कुछ important identity जो आपको learn करनी है 10 X की identity क्या होती है minus log cos X mode के अंदर plus C log sec X mode के अंदर plus C लिए सकते हैं या पर cortex क्या पढ़िया आपने log sin X plus C mode के अंदर के बने plus C या पर minus log cos X plus C sec X की इंट्रियस आपका यह बने और cos X आपको यह बने कुछ important identity आपको directly apply करनी है कुछ identity और रिमेनेगे वहने अगले उसमें discuss करते हैं अब देखते हैं यहां पहले कुछ पार्ट कर लें थोड़ा से इसमें कि अब यहां discuss करते हैं कि आप में देखाऊगा कि हम जितने भी question integration के पढ़ रहे हैं सभी में constant c लगा रहे हैं अब इसमें constant c आता है क्यों है अब यहां पर चेक कर लेते हैं इसके बार हम देखिए यह constant c कहां से आ रहा है क्यों आ रहा है तो इस कम प्रूफ देख लेते हैं थोड़ा सभी यह सपोर्ज जट आपके function के अब यहां पर मैं पहले इस function क्या करूँगा डेरिविटिव करूँगा दिएक्स तो यहां से आपका दिएक्स आजाएका अपका 3x square प्लस 6x प्लस 5 और देख एक्स का दरेट क्या होगा 1 constant c क्या हो जागा 0 अब आपने देखा कि यह function के बन था मैं इस function क्या किया derivative find किया अब derivative से द्वार क्या find करूँगा function find करूँगा बताया था मैंने क्या होता रिवर्स प्रोसेस होता है तो यहां से आपकाएगा dy equal to 3x square plus 6x plus 5 into dx यहां पर यह आपकाएगा dx तो यहां पर क्या लेट कर लेए वन लेट कर लेए one condition क्या हैगा y यह जागा 3 पावर क्या होती है एक एड़ होगे x पावर 3 अपाउन 3 plus 6x square upon 2 plus 5x plus c तो solve करें क्या हैगा y equal to x cube plus 3x square plus 5x plus c अब आपने क्या देखा function चेक कर यहां पर क्या बन था y equal to x cube plus 3x square plus 5x plus 7 की बन थे 5x है आपका 5x तो आपने क्या देखा यह पूरा यह फंक्सन है यह पूरा फंक्सन रेटें कर रहा है अब लेकिन constant जो term होती है क्या करते है तो आपने क्या चेक के रहा है कि बागे सब कुछ suffering करेंगे यह पूरा क्या कर ने वापस होगी है लेकिन constant यह क्या होता है आरेटेरी constant होता है अब लेकिन हम जो question पढ़ते है आपको डारेक्टी क्या दे जाता आपको यह function आ क्योंकि आप वहां में जो solve करते हैं यह given नहीं होता है तो इसलिए पता ही चलता हमें constant है क्या लेकिन यह constant पता लग रहा है constant क्या आपका 7 है लेकिन हम जो question पड़ते हैं वो derivative given होता है already और derivative क्या करते हैं हम integration करते हैं तो और C क्या आपका arbitrary constant है आप पता लगया होगा constant IDC इसमें क्यों लगाते हैं indefinite integral में indefinite integral जो करते हैं आपका constant term बार में पता होता है इसलिए क्या लिखते हैं इसमें constant C क्यों लगाते हैं क्योंकि आपने देखा क्यों x q match कर रहा है 3x square match कर रहा है, 5x match कर रहा है, लेकिन constant 7 इस पर match नहीं कर रहा है, तो यहां के लगाते हैं, constant C रगाते हैं, यहां पर आप पता चली भी रहा है, कि यह constant है, लेकिन आप पता चलता है, क्योंकि वहां पर हम direct derivative का क्या करते हैं, integration करते हैं, अब यहां पर हम discuss कर लेते हैं, कुछ questions plus 6 von root x अब आपको यहाँ पर एक function क्य suicidique और इसका क्या करना आपको integration करना है क्योंकि आपको सीधा चिर्षा क्या 83 derivative क्या करते है integration करते है e paperwork तो यहाँ से क्या करते है separate यहाँ पर क्या square x work 2lage half x power 3 by 2 plus 5 यहां से क्याएगा आपका x4 1y2 प्लस यहां से क्याएगा 6 x4 मानस 1y2 और ds तो यह आपने देखाओ किस तरह मैंने कर लिया इसको मैंने क्या किया इसे separate करके divide किया है इस से कर डिवाइड करूं क्याएगा x4 3y2 प्लस 5 as it is x4 क्याएगा half प्लस 6 x4 मानस half तो यहां से क्याएगा इसका x4 3y2 प्लस 1 अपॉन 3y2 प्लस 1 प्लस 5 x4 क्याएगा 3y2 अपॉन 3y2 प्लस 6 1 एड करिंग क्याएगा x4 1y2 अपॉन 1y2 प्लस c तो solve करने क्याएगा यहां आपका आएगा x4 5y2 और यह जाएगा 2y5 प्लस यहां से क्याएगा देकिट यह 2 यह जाएगा 10 अपॉन 3 x पॉन 3 अपॉन 2 प्लस यह जाएगा 6 2 जाएग 12 रूट x प्लस c तो यहां से क्या कर लिए आपने यह आपको एक derivative गिवन था और मैं इस derivative क्या किया integration किया है और इंटेक्षन करनें के आगा है यह दोवारा यह function return कर गया तो आप यहां पर क्या है constant c आगया है यहां पर तो अप पतल लगे यह function क्या आपको function रेटेन हुआ है अब लेकिन function आपको क्या था function given नहीं था आपको सीधे क्या गिवन था derivative given था derivative से हैं नहीं find किया अब constant c क्यों लगाया है तो कि function क्या था हमें पता नहीं है अब function था यह given सीधे बात यह function था लेकिन इसमें constant क्या था यह विरकुल नहीं पता है तो यह c क्या आपका arbitrary constant show कर रहा है आपर c को यह constant value है और क्या है यह हमें नहीं क्योंकि यह में function given नहीं था हमें सीधे क्या क्यों था derivative given था derivative था derivative कर यह integration किया यह function match कर रहा है सब कुछ match कर लेकिन क्या match नहीं किया constant match नहीं क्या लगाते है प्लस लगाते हैं और एक दो problem देख लेते हैं अभी सब पुछ ऐसा एक आपको मिलेगा 10 square x का integration क्या होगा यह find कीजिए तो आपको मैं अभी थोड़े पढ़ाया था बहुत सारी identity पढ़ाई थी कुछ रिमेनेंगे, हलेंग कराएंगे हम उनको भी होई लेगन 10 square x की मैं इन identity पढ़ाई नहीं है ऐसा कोई problem आगी तो क्या solve करेंगे देखिए अब यहां पर क्योंने 10 square तो इसे क्या कर सकते हैं आपको 10th class में एक identity पढ़ाई की थी तो आपने पढ़ा था सैक square x minus 10 square x equal to क्या होता है 1 तो यहां से क्या हैगा आपका सैक square x equal to क्या हैगा देखिए सैक square x minus 1 equal to 10 square x तो आप देखिए आपने identity पढ़ाई है सैक square x minus 10 square x equal to क्या होता है 1 तो यहां से यह दर जाएगा सैक square x minus 1 equal to 10 square तो आप इसे क्या कर सकते हैं सैक square x minus 1 तो यहां से आपको जाएगा sec square x minus 1 into dx तो sec square का integration क्या होता पता आपको 10x 1 kindation क्या होता x plus c तो इस तरह से आप बहुत ही इजिली function को break करके हैं इसको break कर सकते हैं इस तरह से break करके उसका integration आप find कर सकते हैं कुछ problem और देख लेते हैं इससे related सपोज आपको एक question मिल गया sin square x का integration क्या होगा या फिर cos square x का integration क्या होगा ऐसा एक कोई problem मिल गई तब कैसे इसका integration करेंगे क्योंकि आपने sin x का integration पढ़ा है sin square का नहीं पढ़ा है cos square का नहीं पढ़ा है तो यहां से हम कुछ identity आपको note करा रहे है cos 2x की identity पढ़ी है आपने एक पढ़ी है आपने 1-2 sin square x और एक पढ़ी है आपने 2 cos square x minus 1 तो यहां से क्या करेंगे value find कर लेते हैं sin square value निकाल नहीं है इसको एज़र transfer कर दें तो क्या है का देखिए मैं पहले यह solve कर रहो first part solve कर रहो है तो first part देखिए आपका तो यहां से आपको हो जाएगा 1- cos 2x upon 2 into dx अमीद है सभी मारा होगा sin square को एज़र transfer कर देखिए 1- cos 2x upon 2 हो जाएगा तो upon 2 क्या होगा constant हो जागा अब यहां पर जाए 1 1 का integration क्या होता है x minus अब sin x का integration क्या होता है sin x cos x का होता है sin x sin 2x upon 2 plus c अब देखिए 7 में क्या होता है 2-3 यहां से 2 क्या होगा 2-2 जा यह आपका 4 हो जाएगा दोबारा देखिए लेगा कैसे होगा इसका integration अब देखिए 1 upon 2 जो गिवन था 1 upon 2 को बार constant ले लिया 1 का integration क्या होता है x minus as it is अब देखिए यह क्या लेखिए cos 2x है अपने mind बेखिए cos x का क्या होता है integration होता है sin x जो x का coefficient होता हो कहा आता है derivative मा था multiply लेकिन यहां पार आता है divide में तो यह क्याएगा 2 आपका already था 2 to 4 प्लस यह आपका हो जाएगा इसी तरह से आप cos square का भी का कर सकते है यहां से आपका हो जागे दर 1 plus cos 2x upon 2 हो जागा यहां पर sin क्याएगा सिर्फ प्लस आजाएगा इस तरह से आप बहुत ही easily किसी function का आप को derivative की बने किसी derivative का आप बहुत ही easily integration कर सकते हैं एक दो question और देख लेते हैं सब जोज आपको question मिलगी है इस तरह से 1 upon sin square x cos square x और dx आपको एक function की बने है और यहां पर इसका integration cash solve कर सकते हैं होती easy है आपने 10th class में एक identity पढ़ी होगी क्या पढ़ी था identity आपने sin square x plus cos square x equal to क्या पढ़ा है 1 यह आपने एक identity पढ़ी होगी आपने sin square x plus क्योंगी है बहुत ही famous identity सभी को पता होता है नोरोल इसके बारे में sin square plus cos square x equal to 1 तो देखिए आप 1 को में क्या पूट कर सकता हूँ sin square plus cos square पूट कर सकता हूँ sin square x plus cos square x upon sin square x into cos square x और dx यहां से क्या कर लेंगा separate कर लेते हैं sin upon में total करूँआ तो यहां से क्या आएगा sin square x upon sin square x into cos square x और dx plus cos square x dx upon sine square x cos square x और dx तो यहां से दिख्याएगा वो dx उपर रहेगा आपका, sin से sin cancel तो क्या हैगा, बन अपॉण cos square को होता, sec square x, sec square x plus cos square से cos square क्याएगा, यह देखा, sec square x और dx और आपने पढ़ा है, sec square x का integration क्या होता है, आपने पढ़ा है, 10x minus, इसका होता है, cos square होता है, minus cortex, plus c, तो इस तरह से यह आपको एक derivative था कि बनता है, function कि बनता है derivative, और derivative से में क्या करें, derivative को क्या करते हैं, अब ने integration किया, और क्या बने कि आपका यह function बन चुका, आपका यह function था इस तरह से, तो बहुत ही easy है, आप किसी भी derivative का बहुत ही easily क्या कर सकते हैं, intuition के through, find कर सकते है function आपका, अब यहां पर और देख लेते हैं, यहां से, अगला सब्सक्राइब यह question के बने, sin की power 8x upon cos की power 10x, ऐसा ही question आ गया, तो cash solve करने थे कि यह बहुत ही important question है, और अगर बच्चा को पहली first time इस question देखता है, तो थोड़ा सुचता है कि पता नहीं, गल सा लग रहा है, तफ सा लगता है, तो समझें इसको बहुत ही जी है, आप इसे कर सकते हैं, sin power 8x upon cos की power 8x into cos square x, और यह हो जागा dx, sin upon cos क्या होता है, 10, 10 की power 8x into, यह हो जागा आपका, sec square x, और dx, अब देखिए, मैं only 10 को लेट कर लूँ है, क्या होगा, let, 10x equal to t, 10 क्या होगा, sec square x, dx equal to dt, यहां से क्या match करेंगा, sec square x और dx, तो यहां से आपको क्या जागा dt, और यह क्या हो जागा, यहां पर हम बात करेंगे, टी को लेट क्या है, टी क्या होगा, टी क्या होगा, इस तरह से आप बहुत ही एजिली किसी function क्या कर सकते हैं, integration find कर सकते हैं, बहुत ही easy है, अब यहां पर हम बात करेंगे, types of integration के बारे में, क्योंकि यह पढ़ना बहुत ही कमप ज़री है, क्योंकि इस तरह है, यह तो पता लगा हो, कैसे apply करनी है identity, आभी बहुत सारी problem solve कराएंगे, देना आप पता लगए दाएगा, सबसे पहला आता आपका integration by substitution, इंट्रिकेशन by substitution, अब देखें, इंट्रिकेशन by substitution, अब देखें, यहां क्या करना, आपको function let करना, एक continuously, short में continuously, differential function, differentiable function, देखें क्या कराएंगे, यह कराएंगे, gx क्या एक function के बने, इसके बाद क्या कराएं, then to evaluate integral, हम क्या करेंगे, इसका integral find करेंगे, तो यहां पर क्या एक function है, जो continuously differential function है, तो हम क्या करेंगे, इसका integration find करेंगे, इसका कैसे find होगा, देख लिएते हैं यहां से, i सो कर रहा है integration को, तो यहां पर क्या एगा, f gx, into g dash x, और dx, अब यहां पर क्या एक, आप से यहां से क्या एक इससे let करेंगे, इससे let, let, gx, equal to let करेंगे, t, यहां से क्या एक, g dash x, और dx, equal to dt, तो it means आप इस पूरे पार्ट को क्या ले सकते हैं, अब, इस पूरे पार्ट को ले सकते हैं, dt, तो यहां से क्या आजएगा, यहां से देख, आपने collect किया इसको, t, तो यहां आजएगा, कि आपको i, आप intention की बन था, fgx, into g dash x, यहां की बन था, आपने gx को let किया, gx क्या करते हैं, differentiation करते हैं, यहां से हैगा, g dash x, और dx, equal to dt, अब, g dash x, और dx से ले सकते हैं, dt, तो यह पूरा जागा dt, उसे क्या लेट किया आपने t, तो क्याएगा, ft, और यह आपको जागा, dt, तो इस तरह आप बहुती जली क्या कर सकते हैं, इसका, integration find कर सकते हैं, question देख लेते हैं, आपको पता लगे जाएगा, कैसे apply करना आपको, बहुती easy है, बिल्कुल भी hard नहीं है, substitution बहुती important है, आपको पता होना जाएगा, क्योंकि और बहुत सारी चीज़ इसमें remaining अभी करा आएगे इसमें, लेकिन एक दो problem कराते हैं, पहले कैसे इसको apply करना आपको, just suppose आपका cos sin x into cos x और dx, suppose आपको एक function की बने है, यहां से देख लेते हैं, देखिए, ध्यां से देखिए, question की बने है, बहुती important question है, और आपको की starting के लिए, यहां पर की बने है, cos into sin x into cos x और dx, अ बहुती है किसी function का, लेकिन derivative से intuition निकालना उतना easy नहीं है, तो यहां द्यान से देखिए, क्या करा है आपर, cos into sin x और यहां पर given देखिए, तो यहां क्या करेंगा, अगर मैं इस function को let करता हूं, क्योंकि मैं जब पता, cos x का intuition होता है, cos sin x का नहीं होता, आप इससे let करेंगे let sin x equal to t, तो sin क्या हैगा, cos x dx equal to dt, अब देखिए, cos x और dx को आप क्या support कर सकते देखिए, cos x dx सा आपको हो जागा dt, तो यहां आपको हो जागा dt, आपने isaculate किया है, t, तो जागा cos t, cos t क्या होता है, sin t plus c, तो आपने देखिए, cos t का intuition क्या होता है, sin t plus c, क्योंकि आपका function कि में था या function था आपका x में है लेगिन आप convert किसमे हो गए हां आपका T में convert हो गया है तो उसे क्या कर सकते हैं आप T का मीनियर क्या देखिए है T का मीनियरक साइन x sin sin x plus c आपने क्या देखा इसका जो integration होगा इस whole part का integration होगा, sin into sin x plus c होगा, तो इस तरह सा बहुत ही easily substitution से integration find कर सकते हैं, अब यहाँ से देखते हैं, तो question और देख लेते हैं, इससे आपको और पतल लग जाएगा, कि substitution से करना कैसे होता है, यहाँ पर एक question लिलिया, मैंने, suppose just question लिलिया, 3 sin x plus 4 cos x upon 4 sin x minus 3 cos x और dx, देखें, यह question की बने हैं, अब आपको कहकरना, substitution में क्या होता है, let करते हैं, आपको पता अगर मैं इससे let करूँगा, 3 sin x को यहाँ से 3 cos x आएगा, लेकिन यह match तो कर रहा है, लेकिन negative आ रहा है, और अपन मारा match नहीं करेगा, तो क्या कर लेते हैं, इससे अगर let क let करेंगे, तो कहने का अधा, let derivative करने है, match करना चाहिए, तो let कर लेते हैं, 4 sin x, minus 3 cos x, equal to t, तो अब निकी क्या करूँ, मैं, यहां करते क्या हैं, आप किसी function को let करने है, एक function का derivative करेंगे, derivative करने हैं, second function match करना चाहिए, उससे बोलते हैं, substitution method, तो यहाँसे यहाँगा, 4 sin x का derivative cos x, minus minus हो जाएगा, plus, क्योंकि sin करके, cos कहोता है, minus sin, minus minus plus, 3 sin x, dx, equal क्या हो जाएगा, dt, तो आपने क्या देखा, 4 cos x, plus 3 sin x, यह पूरा क्या कर गया, यह पूरा function match करके, देखी ध्यान से, यह पूरा match कर रहा है, तो इस पूरे part को मैं क्या ले सकता हूँ, dt, और इसे क्या ले t, plus c, तो यहां से हैगा, log, t का meaning क्या है, यहां पर, t का meaning 4 sin x, minus 3 cos x, plus c, तो इस तरह सा आप देखा है, बहुत ही easily, आप intuition find कर सकते हैं, substitution के थिरू, अगर अगर इस question को देखे हैं, तो आपको बहुत ही difficult लगेगा, देखने में क्या से कैसे करना है, तो आपको यह सोचना यह कि, यह आपको derivative बने हैं, और derivative से क्या करते हैं, intuition के थुरूफ function find कर रहे हैं, तो आप यह समझांशन कोNET करें, कै कि लेट करने पर other function क्या करना चाहिए, match करना चाहिए, आप इसे flat करना चाहिए, इसे, कहने का sense है, कि आपको light करना है, उसका vind raton करना आolina, करने पर सेकिंड अगर मैच कर गया तो आपका बहुत इजी कुशन हो जाएगा इससे बोलते हैं सब्टिशन में यह बहुत ही इंपोर्टेंट है आपका बहुत सारे कुशन में यूज होगा तो इसे बहुत ही ध्यान से पढ़ें अब नेक्स्ट आपको सम इंपोर्टेंट सब्टिशन है एगे में थूरा सॉट में दो पूर्ण स्टेट्मेंट सम इंपोर्टेंट सब्टिशन क्या क्या आप पूट कर सकते हैं यह आपको पता होगा बहुत ही और तो यहां देखेलेते हैं यहां पर क्या कि बने अगर आपको मिलगा यह स्कॉयर प्लस एक्स गया तो आप X उक्ल्ट क्यां पूट कर सकते हैं? X इक्ष्ग्व टू ए CT ठीटा गार एक्ष कॉ टु क्या था वह एक्ष्ग्वर्च एकल क्षवड रिएंग यही धंख निंख सकते आपको क्या मिल ओपर आपको मिल गया 1प्लस x स्वयर तो आप क्या पूल कर सकते हैं ? sin या फिर cidos다는 सकते हैं यजिए आप करेंगे आप x equal to sin theta या फिर एक्स एक्वल तो cos theta प्ना कर सकते हैं अगर आपको यह a nat değil a square minus x square तो आप क्या करेंगे आप PA x equal to a sin theta या फिर एक्स एक्वल तो a cos theta पूल कर सकते हैं अगर आप उल्टा मिल गया तो अगर आपको मिल गया x square minus 1 मिल गया तो आप x equal to पूट करेंगे x equal to आप पूट करेंगे sec theta या फिर x equal to cosec theta पूट कर सकते हैं अगर आपको मिल गया x square minus a square देन आप x equal करेंगे a sec theta ठीक है यहां से पूट करेंगे a sec theta यहां फिर x equal to a को sec theta पूट कर सकते हैं तो हाले कि आपको जातर case आपको यह मिलने वाले हैं आप कुछ और remaining है और यह और देख लेते हैं देखें suppose आपको मिलेगा a minus x upon a plus x ऐसकुछ मिलेगा तो इस case में आप या फिर ऐसा मिलेगा a plus x upon a minus x मिलेगा तो ऐसे case में आप x equal to क्या पूट कर सकते हैं a cos theta पूट कर देए a cos theta पूट कर सकते हैं जान से देखें यहां पर आपको a minus x मिल जाए upon a plus x या फिर a plus x upon a minus x ऐसा कुछ case मिलेगा उस case में जहां भी x से क्या पूट करेंगे a cos theta पूट कर सकते हैं या फिर आप a cos to theta पूट कर सकते हैं दो नहीं करेक्ट हैं या पर अब देखते हैं next क्या आएगा देखिए अगर आपको आगे x minus a upon beta minus x ऐसा ही question आ गया x minus a upon beta minus x या या फिर और आपको ऐसा मिलेगा x minus alpha x minus a मिलेगा इस तरह मिलेगा ब्रिकेट के अंदर तो अब क्या पूट करेंगे ऐसे case में तो ऐसे case में आपको x equal to पूट करेंगे a cos square x equal to a cos square theta प्लस आप beta alpha यह पूट कर सकते हैं आप तो अगर ऐसा case मिलेगा वेश में साइसा केस मिल गां एक मानस बाई माना से पयंदे और इक सट गर अगया तो ऐसे केस मैं ऑप सट कर सकते हालनकि यह बहुत कम ईकार ही होटा है और जो में कराती है यह प्री बेडियो में तनायी है इस प्र में निक्त बीटाश कर veil थैंक यू गाइस पर वोचिंग इस वीडियो